नमस्कार दुस्तो ओल इंद्यागे टुप चलमें आपका स्वागते दुस्तो अगर आपने पेटियम से किसी को भी पेमेंट किया है और यदि आपका जो पेमेंट है वो अंडर प्रोसेस दिखा रहा है जिसकी यहाँ पर आप देख सकते हो कि यह जो मैंने 20 रुपे का पेमेंट किया है वो अंडर प्रोसेसिंग दिखा रहा है लेकिन यह जो जिसको भी मैंने पैसा ट्रांसफर किया है उसके अकाउंट में यह पैसा पहुचा ही नहीं और मेरे बेटियम वोलेट से यह पैसा डेबिट हो गया जिसे कि आपने अगर बेंक अकाउंट से पैसा डेबिट किया है यह फिर वोलेट से किया तो हमारे जो बेंक अकाउंट से पैसा कट जाता है और जिसको हम पैसा send करते हैं, उसके bank account में ये पैसा पहुंसता ही नहीं, उस condition में यहाँ पर आपको process दिखाता है, इस problem को आप कैसे ठीक करेंगे, आज की वीडियो के अंदर में आपको बताने वाला हूँ, और ये problem शूँ आती है, वो भी मैं आपको बता दूँगा, और इस पैसे को दुबारत से आपको refund लेने के लिए क्या करना होगा और क्या process होता है, पूरा इस वीडियो के अंदर में आपको बताने वाला हूँ, तो जैदि आपका भी पैटियम पर under process या फिर पैटि pending दिखा रहा है, जो भी आपने transaction किया है, तो उसको आप कैसे सही करेंगे, और कैसे refund लेंगे, तो चैलिए दोस्तो आज का वीडियो शुरू करते हैं, उसके बाद में आपको पनी passbook को open करेना है, और जो भी आपने transaction किया होगा, वो यहाँ पर show करेगा, तो उसके उपर आपको click करके, दुबारा से एक बार check कर लेना है, जो आपका जो transaction है, वो successful हु एक बार आपको pattern को refresh कर लेना है, जैसे कि इसके उपर में click का लेता हूँ, और यहाँ पर में देखता हूँ, 20 रुपे का amount है, वो successful हो चुका है, जो भी मेरा pending show कर रहता, वो complete हो गया transaction, तो दोस्तो अगर आपका pending जो दिखा रहा है transaction, अगर वो आपका complete नहीं होता है, तो इ आपको successful हो जाता है, तो आपको जो आपका amount refund नहीं मिलेगा, अगर आप में बता देता हूँ कि अगर आपका under process दिखा रहा है, फिर pending दिखा रहा है, तो आपको 48 गंटे के अंदर अंदर जो भी आपका transaction है, वो complete हो जाएगा, नहीं तो fail होकर आपको जो पैसा है, वो वाप protect 24-7 help, इसके उपर आपको पैटियम से आप message बात कर सकते हूँ, तो इस प्रकार से आप पैटियम से support ले सकते हो, अब आपका जो भी transaction है, वो successful हो जाता है, वेसे आपको यहाँ पर एक बार refresh करके check करना होता है, ज्यादा टाइम लगेगा तो 48 hour का, तो आई हो भी वीडियो आपको पसंद आगा, अगर पसंद आए तो like and share जुरू किजेगा,